हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Cook With Tribha में। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और ग्वार फली की सब्ज़ी। इसे हम बिना उबाले हुए बनाएंगे, तो आप इस RECIPE को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। तो सब्ज़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई को गर्म करेंगे। कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाएगा हम उसमें ऑयल ऐड कर देंगे और इसको भी गर्म होने देंगे। तो ऑयल हमारा यहाँ पे गर्म हो गया है, इसमें हम जीरा ऐड करेंगे आधा चम्मच। इसके तुरंत बाद ही हम इसमें ग्रीन चिली ऐड करेंगे और इसको थोड़ी देर तक सौटे होने देंगे। तो ग्रीन चिली आप देख सकते हैं सौटे हो गया है। अब हम इसमें ऑनियन ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये लाइट ब्राउन ना हो जाए। तो फ्राई करेंगे ऑनियन को। तो ऑनियन हमारा लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। तो ऐड करेंगे आलू को और इसके तुरंत बाद ही हम इसमें ग्वार फली भी ऐड कर देंगे। तो ऐड करेंगे ग्वार फली को। तो मैंने ग्वार फली को उबाला नहीं है, हम इसकी बिना उबाले हुए ही सब्जी बनाएंगे। तो मिक्स कर देंगे दोनों सब्जी को और इसे मिक्स करते हुए ही दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे दो मिनट हो गया है और हमारी सब्जी हल्के से फ्राई हो गई है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। तो आप अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लें इसमें। और इसके तुरंत बाद ही हम इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड कर देंगे। तो एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हल्दी और नमक अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे ढककर पका लेंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो पाँच मिनट हो गया है, अब ढक्कन को निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं सब्जी हमारी आधी बनके रेडी हो गई है। इसे चला लेंगे। अभी ये पूरी तरह से नहीं पका है। मिक्स कर लेंगे अच्छे से इसको। इसके बाद हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में हम ऐड करेंगे यहाँ पे धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, जीरा पाउडर हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच। इसके बाद हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच और गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर देंगे। तो एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। इन सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसालों को मिक्स करते हुए ही फ्राई कर लेंगे हम पाँच मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पाँच मिनट हो गया है और हमारी सब्ज़ी पूरी तरीके से पक चुकी है। चला के देख लें इसको अच्छे से।
तो यहाँ पे सब्ज़ी हमारी बन के रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो निकाल लेंगे सब्ज़ी को एक प्लेट में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सब्ज़ी हमारी बन के रेडी है और ये बहुत ही टेस्टी लग रही है। आप इसे रोटी के साथ, नान के साथ या फिर दाल चावल के साथ खा सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।